मित्र नमस्कार, मैं आचारे धिरजवलूनी डिवायन कोश में आपका श्वागत करता हूँ, कामना करता हूँ, मां दुरगा आपका कल्यान करे नवराद्र के छटे दिन मां कात्याईन की पूजा करने का विधान है इनकी विशेश पूजा करने से कन्या के विवाह में आरही बाधा दूर हो जाती है कहते हैं कृष्ण को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए ब्रिज की गोपियों ने माता कात्याईन की पूजा की थी माता कात्यानी की पूजा से देव गुरे ब्रहस पति प्रसन्न होते हैं और कन्याओं को अच्छे पति का प्रदान देते हैं देवी के इस मंत्र से कन्या को मनोवांचित बर के प्राप्ति होती है मंत्र है इस मंत्र का जब करें कात्यानी रिशी की तपस्या से खुस होकर मा ने पुत्र के रूप में उनके घर में जन्मलिया इसलिए उसका नाम कात्या इनि पड़ा उनका वर्ण सोने के शमान चमकता रहता है मा की अराधना करने से विभा समन्द किसी भी प्रकार के दोस्त खत्म हो जाते हैं मा कात्याईनी ने महिसा सुर्देत्य का सहर किया था और तीनों लोकों को इसके आतंक्षे मुक्त कराया था मा कात्याईनी का यह स्वरूप अत्यंत चमकिला है भव्य है इनकी चार भुजाएं हैं मा कात्याईनी का दाइना हाथ उपर वाला हाथ अभे मुद्रा में हैं नीचे वाला हाथ बर मुद्रा में हैं बाई तरफ के उपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कम सब्सक्राइब होती है मां का सरल मंत्र मां कात्याएनियमा है मां कात्याइनी ब्रज मंडल की अजिश्ठात्री देवि है पाउरानिक मानिता के अनुशार गोपियों ने स्रिकृष्ण को पाने के लिए इनकी पूझा अर्चना की थी, बिभा के बाद बैवाहिक जीवन की अच्छी सुरुवात के लिए भी मा कात्याईनी की पूझा की जाती है देवी भागवत पुरान के अनुशार देवी के इस स्वरूप की पूजा ग्रहस्तों को विभा के इच्चुक लोगों के लिए बहुत जरूरी है और फलदाई है यदि ब्रिस्ट और तुला राश के लोग मा कात्या इनिकी रादना करें तो संपून समस्याओं का निमारण ह हो जाता है यह दरसल दौनों राषि के स्वामीय सुख्र है शुभा विभा और प्रेम के कारक हैं माँ कात्या इनिकी पूजा से सुक्र ग्रह की अनुकूलता भी प्राप्त होती है मां के लिए जप मंत्र है कि या दे्वी सरब होतेु से शो सकते रोबम सब्सस्त्त नमस्त इसके अलावाए इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं इसके लिए उनकी पूजा करने से सत्रु पराजित होते हैं जीवन सुकमय बनता है जब कि मा कात्याइनी की पूजा करने से कुवारी कन्याओं का विभा होता है भगवान कृष्ण को पति की रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने कालिंदी यानी यमना निदिके तरड़ पर कात्याइनी मा की अराधना की थी इसलिए मा कात्याइनी ब्रजमंडल की अजिश्ठात्री देवी की रूप में जाने जाती है पूरी तरह से Techяться को समर्पित करते हैं मा कात्याईंशनी ऐसे अशीम आश्रवाद स्टा प्रदान करते हैं इस परकार धर्म अर्थ का उर्थअ काम मोक्षप्रांप्ति होती है और मा का आशिरवाद हमेशा बना रहता है मित्रों आज नवरात्र के इश्य उपलक्ष में हमने मा कात्याईने के शंदर्व में आपको जानकारी दी यहां जानकारी आपको कैसे लेगी इसके लिए हमारे एक छोटा सा निवेदन है कि कमेंट बॉक्स में जाएं और जाई मातादी जरूर लिखें निश्य तुरूप से सब्सक्राइब करें पुना बहुत जल्दी आपके शमक्स नई जानकारे के साथ प्रस्तुत होंगे तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद